दोस्तों स्वागत है आप का और रखने विडियो में और रखने टॉपीक के साथ मैं हुट्व डूप्र्यप्डेवू यह तो सले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और चेर जरूर से कर दीजिएगा जनुपर पहली बढ़ आए सबस्राइब कर दीजिएगा अज एक हिंदू डॉक्टर कई मुसल्मानों पर भारी पड़ चुका है आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि कुछ दिन पहले कराची में एक अफसोसनाग वाकिया पेश आया और आज हमारा मीडिया हो हमारे वजीरी आजम हो हमारे मेर हो हमें कहरें के भई सीखो वो देखो किस तरह तरक्की करें आप भ किसा करो जंगों जंगे हाल नहीं है कोई और मुसल्मान बोले ना बोले अब लिए अच्छा हिंद से आया हिंद से आया तो पुराने पुरानी हिंदू तहजीब की बड़ी काम्याबियां थी और वह आजकल मुझे इतना फखर हुआ के चुनिदाल जी पाकिस्तानी ना की अच्छा लगा उनकी इस बहादरी और इमान दारी को मैंने तो ये देखा कि इंडिया में जो सांटिफिक कॉलिटी है वह अब वैसी है जैसा कि चाइना में है जापान में है अमरीका में है है आप यह देखें कि क्योंकि इंडिया ने ये काम करके दिखा है आज उन्होंने जो 30 सालों में जो काम किया अपने लोगों को ट्रेंड करकर के भार वेजा दुनिया की 25 बड़ी कंपनी से सीओ इंडिया ने उन 25 कंपनी के पास पांच ट्रिलियन डॉलर का बजट है पांच अरब डॉलर मैं खुद बिजनस का स्टूड़न हूँ मैं जब देखता हूँ यार मैंने अपनी डिगरी पे 20-25 लाख लगा तो जब मैं मार्केट में देखता हूँ कहता है यार कुछ भी नहीं है तो मजबूरन हमें क्या करना पड़ गया ये मुलक छोड़ना पड़े का म चुन-चुन कर बस से उतारा गया और 23 पंजाबियों को वहां पर मार दिया गया हलाक कर दिया गया नमस्कार दोस्तों कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान की कराची शहर में एक हादसा हुआ था जिसमें एक अमीर लड़की ने नशे की हालत में अपने फॉर्चुनर से रोड में चल रहे लोगों की चान ले ली और जब उस लड़की को गिरफतार किया गया तो उसने अपने प अपने नशे की हालत में लुथ होकर लोगों की जान ले ली अब हम सबको पता है कि पाकिस्तानी पैसो के लालच में अपने देश तक को बेज देते हैं वैसे में एक हिंदू डॉक्टर जिसने डट कर अहिंसा और अन्याय की खिलाफ खड़े होकर लड़की की सच्चाई द कर लें और शेयर करें नाजरीन आज एक हिंदू डॉक्टर कई मुस्सल्मानों पे भारी पड़ चुका है आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा कि कुछ दिन पहले कराची में एक अफसोसनाक बाकिया पेश आया एक अमीर जादी ने नशे की हालत में अपने फॉर्चून हिंदू डॉक्टर ने बगएर किसी दबाओं में आए सच पूरी दुनिया के सामने खोल कर रख दिया चुनी लाल जो कि एक हिंदू डॉक्टर है उन्होंने पूरी दुनिया को बावर करा दिया ये बता दिया कि लड़की कोई दिमागी मरीजा नहीं है बलके नशे की हाल जो दो तीन दिन पहले का अफसोसनाक वाकिया पेश आया एक अमीर जादी ने नशे की हालत में फॉर्चूनर के नीचे कई लोगों को कुचल दिया क्या कहना चाहेंगे पहले आप इस सारे मामले के उपर जी बिलकुल बहुत ही दिलखराश वाकिया था और जो लोग पहले से कानून पर इतना भरोसा नहीं करते इस पूरे सेनेरियों ने उनके जजबात में मजीद इजाफा किया है कि वो इस बात पर आप मनोण यकीन कर लें कि इस मुलक में इनसाफ के लिए कोई जगा नहीं रही इसके साथ साथ मैं कोई और मुस्लमान बोले ना बोले I will salute डॉक्टर चुनिलाल जी जिस तरहां उन्होंने बगेर किसी दबाओ में आए इमान दाराना और जो एक सही रिपोर्ट थी उसको दुनिया के सामने रखा तो कोई और मुस्लमान उसको सलाम करे ना करे तो ये अलग बात होगी But being a Muslim, being a medical professional, I would like to salute Sir चुनिलाल जी तो मैं तो यहां तक कहूंगा के हजारों सादत हसन चुनिलाल जी पर कुर्बान इतना मुझे उन पर रश्क आया और मुझे इतना फखर हुआ के चुनिलाल जी पाकिस्तानी हिंदू हैं तो बहुत ही अच्छा लगा उनकी इस बहादरी और इमानदारी को देखकर और बहुत अफसोस हुआ अपने निजाम अदल को इतना कमजोर और मकड़ी के जाले की मा पानित पाते हुए तो बहुत से सबक हैं जो आप इस पूरे सेनारियो को देखकर सीख सकते हैं सना देखें एक अमीरजादी ने ये काम सर अंजाम दिया सिर्फ सोशल मीडिया के एक ऐसा प्लेटफॉर्म आपको दिखाई दिया जिस पर इस चीज़ को हाईलाइट किया गय और किसी किसम का कोई कमप्रोमाइज उनका भी हो जाता है जो हमारे मीडिया का हाल है उस वक्त तो यकीनople को सोशल मीडिया को लिए पाकिस्तान भी जहां पर भी किसी कमज़र के साथ कोई जियाती या जबर का सिलसला आ बको दिखाई देता है तो सोशल मीडिया दिया लेकिन जो शक्सियत खुलकर सामने आई चुनी लाल जी का किर्दार जो इसमें सामने आया वो एक आँखों को खोलने का और लोगों के सामने एक किर्दार की जो बुलंदी है उसको दिखाने की खातिर जिस तरह का एक खुबसूरत किर्दार लोगों के सामने आया पाकि प्रफेस्टानी प्रफेशनल को उनसे सीखना चाहिए यह होता है। प्रफेस्टानी प्रफेस्टानी चाहिए। कि जीरो इजाद जो है, वो यहां की थी, इस खिते की. ना, ये बात गलत है, अल-बेरुनी जब यहां आया, नाइन नाइन्टी सम्थिंग. उस वक्त उसने यहां आकर संस्कृत सीखी, उसने तेरा साल तक संस्कृत सीखी, उसने देखा कि ये ब्रह्मनों के पास क्या इल्म है, उनकी पुरानी किताबों में क्या इल्म है, और वो उससे बड़ा मुतासिर हुआ, उसने का कि इनकी रियाजी, इनकी फिजिक्स तो लाजवाब है, और जो हिंसे है ना, और सिफर, ये अल-बेरुनी ने अरब पहुंचाया, अच्छा, ये देखे, उर्दु में हम क्या कहते है, हिंसे, हिंसे, अच्छा, हिंद से आया, हिंद से आया, हाँ, तो पुराने, पुरानी हिंदु तैजीब, जैनके दोस्तों, वीडियो को यहां तक देखने के लिए, बागी दोस्तों, आपकी क्या राए है, इस वीडियो के माधियम से, आप कमेंट में लिख कर जरू बता दीजिए, फिलाल आपसे विदाय ले रहे, मिलेंगे और एक ने वीडियो में दोस्तों आपके साँ, तिल जैनि जैनि जैनि